सनातन धर्म में मन्दिर और उसका दर्शन तो सनातन धर्म में जो सबसे बड़ी छीद की कल्पना की गई है या जिसको हमारे महर्शियों ने रिशियों नोए विज्वलाइड किया है वह ब्रहमांड ब्रहमांड से बड़ा कुछ भी नहीं होता है तो जो ब्रहमांड है वो क्या है वो है सिंबॉल यानि एक प्रकार का प्रतीक जैसे भारतिय घंडा भारत माता का या इंडियन नेशन का जंडा सिंबल है उसी टरीके से जो ब्रहमांड है एक उसका सिंबल है भाम यादि ब्रहमांड जो दिखता है ना वह तो पेड़ है जो दिखता है वह पेड़ है इक अब आधार में फाउंडेशन में क्या होता है जड़ और जड़ कैसे बनता है जब पोई फल चटाए जब तब फल सडे नहीं तो नया पेड़ नहीं उगेगा नहीं अगुनीत होगा तो उसी तरह जो ब्राह्म है वो है सत्य ब्राह्म यानि सत्य फ्रूथ ब्राह्म इत इक्वल तू सत्य और पूट एंड इत इन सीव और अब्जार्ब्ड एंड ब्राह्मांड जो ब्राह्म है वो सुक्ष्मनुप है ब्राह्मांड का अब ब्राह्म फोर्मुला है अहistो स्टुक्षर कर अब जो भी फोलाय का इसब मकाल नज़नाते हैं जो प्राह्मांड होता है जो देखा सकता है आनि जो हमारे सेंस और इंत神 ठीका aceц १ए ब्राह्मांड है इस कि भी वो ब्राह्मांड झतिक इन हाए अब उसी ब्रह्मांद में आकास गंगा है आकास गंगा को कहते हैं गलेक्सी और उसमें बहुत सारे सौर मंडल है ठीक है तो आकास गंगा को मिल्की वेटी कहा गया है और जो आकास गंगा है वो क्या है ब्रह्मांद का वो भी एक रूप है तो जो सबसे जो सूख्ष्म है उसको कहते हैं परा तो ब्रह्म क्या है परा ठीक है और जो ब्रह्मांद है वो क्या है वो पश्यन्ति है ब्रह्म क्या है परा है जो यानि वो समझो कि जीरो है जो ब्रह्म है वो जीरो है लेकिन वो ऐसा जीरो है जो किसी वो दिखाई नहीं देता आप इस जीरो को इस ब्रह्म को देख नहीं सकते इसको छू नहीं सकते ठीक है तो इसकी आप अनुभूती कर सकते कि अनुभूती को क्या कहेंगे अंग्रेजी में अंग्रेजी में कोई शब्द नहीं है जैसे मंदिर में जो प्रसाद मिलता है उसका कोई अंग्रेजी शब्द नहीं है हाँ लेकिन एक्सपीरियंस जो अग्रेजीव होता है ना वो मेडियेटेड होता है जो अनमेडियेटेड एक्सपीरियंस होता है उसको अनुभूती कहते हैं जो अनमेडियेटेड एक्सकीरियंस है उसको अनुभूती कहते हैं और आप आम आदमी जो ट्रेंड नहीं है जिसको कॉस्मिक साइंसेस में ट्रेनिंग नहीं मिली है वो आदमी अनुभूती कैसे करता है तो गट फिलिंग और इंड्यूशन के द्वारा जो अनुट्रेंड माइंड है उसको रियालिटी को एक्स्पिरियंस करने का एक मात्र तरीका गट फिलिंग या इंड्यूशन है वेस्ट के लोग गट फिलिंग सबस्ते हैं और इंड्यूशन सबस्ते हैं ठीक है और वो लोग मेडियेटेड एक्स्पिरियंस सबस्ते हैं लेकिन अनमेडियेटेड एक्स्पिरियंस का अनुभूती वो नहीं सबस्ते हैं तो इसके लिए हमारे यहां दू सब्द हैं एक आत्मा नुभूती इसको अंग्रेटी में महात्मा गांधी ने अनुभाद किया सेल्फ रियलाइजेशन शुरू में सेल्फ रियलाइजेशन नहीं समझने आया वेस्ट के लोगों को तो उसके लिए गांधी ने काफी लेक्चर वेक्रा दिये समझना रही है बात तो सेल्फ रियलाइजेशन है और दूसरा यो चीद है वो है ब्रह्मा नुभूती ब्रह्मा नुभूती यानि गौड रियलाइजेशन अग्र इसमें तीन समस्या है पहली बात है कि जो वेस्टर्ड कॉन्सेप्ट ऑफ गौड है वहुँ छोटा होता है उसको गौड को संस्कृत में या हिंदी में देवता कहते हैं या देवी कहते हैं तुमने देखा होगा कि सामान ने कया जो साधी सुदा अवरत होती है उसको लोग देवी जी कहते हैं उसका पती भी बोलेगा देवी जी सुना है तुमने या नाम में देवी लगता है यानि यानि तुम किसी गाव में जाओगी इसमें लोग सनातर धरम को पालन करते हैं तो तुमको कोई नाम से नहीं गुलाएगा तुमको लोग कहेगा देवी जी कौन आदमी कहेगा देवी जी जो तुम्हारा रिलेटिव नहीं है बाहर से जो आदमी आएगा तुमको देवी जी कहेगा और आयूस को क्या कहेगा उसको स्रीमान जी कहेगा ठीक है अब जो स्री मती जो है वो विशेज नहीं है श्री मतलब लक्षवी श्री विद्या तो श्री मती जो है यानि मती यानि मत यानि रूटेड श्री मती जो हमारे अहां औरत का जो कॉंसेप्ट है और मर्द का कॉंसेप्ट है वो विस्टर्ड कॉंसेप्ट से एक दम नहीं मिलता है हमारे अहां जो मेरीड गुमन होती है वो श्री मती होती श्री रूटेड इन लक्षवी ठीक है और श्री मान का मतलब क्या हुआ रूटेड इन वीस्टर्ड अब दोडों में दिफरेंस क्या हुआ है मान सुना है सब्द है श्री मान मतलब क्यांतिटाई आई नीड वन केथी सुगर, आई नीड वन केथी मैंगो, यह क्या है मान है, तो जो आदमी है, जो देखने में मर्द लगता है, जो देखने में और अउरत लगती है, उसको कैसे कौन सब्सक्राइब किया गया है हमारे यहाँ, कि जो देखने में मर्द लगता है, वो सॉलिड है, बोतल, लेकिन जो पानी जो हिल रहा है, वो क्या है, लिक्विड है, तो लिक्विड को हमारे यहाँ इस्तुने लिंक का गया है, जो लिक्विड है, वो सेमिनीन है, और जो सॉलिड है, वो मैस्पुनीन है, समझ में आ गई बात तो यह मैरीड औरत है इतना बड़ा बोतल में इतना सा पानी जो है मैरीड औरत है उसको बांद के रख दिया गया उसकी ताकत को लेकिन जो समुदर का पानी है उसको कोई बांद सकता है कि देखती हो गाए तो सब्सक्राप्राद पुड़ा लेता है इसलिए भारत की सब्रता में जो अनवारइड और बडर बूमन होती है या लिबरेटेड बूमन होती है उससे सवी डरते हैं किसे कहानियों में नहीं, लोहार वे जैसे तुमने महारानि फिल्म लेखी है, जो महारानी की, जो महारानी है, वह लिबरेटेड्ड मुण रही है, समझ में आ रही है, वो married को है, लेकिन वो liberated है, liberated मतलब she is not in bondage of any variety, उसी तरीके से एक गूसरी जो है, जो कोई भी फिल्म लेखोगी, तो उसमें औरतों को जब तक बांध के रखा गया, बांधने को मर्यादा कहा जाता है, मर्यादा यही बांतना, समझा रही है बात, मूल बात क्या है कि देखोगी कि किसी ही मंदिर में भगवान की पूजा या देवी की पूजा कैसे होती है, सबसे तेरुनी तर्व क्या है? जल, बिना जल के पूजा नहीं हो सकती, तो कहोंगे कि यहां होता है यहां होता है यहां भी नहीं होता है मंदिर में गंदा जल रखा हुआ है उसका इक्स्तेमाल सब लोग नहीं करते हैं तुमनें देखा होगा कि सामान दितया मैं किसी के साथ मंदिर में नहीं जाता आए के ले जाओगा बहले ही पांच सेकेंड के लिए जाओग या दर्वाजा बन करोगा या जालाका में बाथफूर में पूजा करता हूं छीख है तो होता क्या है किसी भी पूजा में जल सबसे जरूरी चीज है क्योंकि जल ही जीवन है तो हम लोग मंदिर की बात कर रहे हैं और अधर की कहानिया सुनाओंगा इसमें पटकने की जरूरत नहीं हम सटर नहीं रहना चाहते हैं, हम तीस बनना चाहते हैं, तो खुल मिला करो भार्तिय संस्कृатि का अधार ये हि भाईतिय संस्कृति की आधार स्री है, श्री यानी लक्ष्मी, और लक्ष्मी विष्मू की ब्याहता नहिं है, सारी हुआ है यह नहीं हो नोere का, रामा निसनि का भी भी भब भान नहीं हुआ है और लक्षमी और जो है विश्णू का भी भाव नहीं हुआ है पटा ए तुम्हे बात कुम्रै ऑक गई तो गिंदुपति में पिताजी आज कर रहते हैं तिरूपति के भगल में वहाँ विष्णू का और पद्मावति का मंदिन है लक्षमी का मंदिन पुलापुर में है और वहाँ लक्षमी को पुलापुर में क्या कहते हैं महिशाफू मंदिनी कहते हैं कि समझ में आ रहे यह बात समुद्र मंधन में छे महीना विष्णु भागवान लक्षमी के साथ रहते हैं लेकिन लक्षमी किसका दर है भाई समुद्र किसका दर है समुद्र तो इस्त्री लिख ना लक्षमी तो समुद्र से निखली है न मतलब क्या हुआ कि विष्णु भगवान लक्षमी के बौए खरिट बर है, इसे जाला वकात नहीं है। जहां मिलती है लक्षमी विष्णु से वो विष्णु निकार वहां कुछ ले ना देना नहीं है, समुदर पर विष्णु निकारा नहीं जलता है। समस्में बात आ रही है और नहीं आ रही है। तो देखो सबसे पहले चीज़ है सुनना, वेट वो सूति का आ रहा है। सुनो, अब जो सुन रहे हो तुम वो कैसे सुन रहे हो, तो ध्वनी से सुन रहे हो, ध्वनी यानि के साउंड। अब ध्वनी क्या होता है। ध्वनी यानि साउंड क्या होता है। तो फिजिक्स में इसका सी धानत है। थियोरी ओप साउंड, थियोरी ओफ लाइट, थियोरी ओफ बोशन। तुम सुन रही हो या सो रही हो। या मन कहीं भटक गया था बीच में। भटक गया था न। मन भटक गया था। तो मन भटकता है घबराने की बात नहीं है, मन का स्वरूर्प है। तो मन क्यों भटकता है तो कि आप केवन सुन नहीं रहें, आप सोच भी रहें। तो वेट कहता है कि सुनी है केवन। आप और एक्टिविटीट को संस्पेंड करिए। तो सावाने तया आँख बंद करके सुनते हैं। सबद रहें। आँख बंद करो और दिमाग की प्रक्रिया को सप्रेश करने की कोशिश करो। इसको योग करते हैं। इसको करते हैं नाग योगुग। ठीक है। अब अब तो पुल्विला करके फिर वापिस वहीं आते हैं। तो जो परा है उसको क्या कहते हैं। ब्राम। और जो पश्यंति है उसको कहते हैं ब्रामांड। जो आकास गंजा है उसको कहते हैं मध्यमा। और जो गोचर जगत है, जो दिखने वाला जगत है, जो दूरुबीन से देखा जा सकता है, जो नासा के लेब से देखा जा सकता है, उसको कहते हैं बैखरी, जो नासा के लेब से सुना जा सकता है, उसको कहते हैं बैखरी, समझ में आ रही है बात तो चार चीज़े एक है विजिबुल वर्ल्ड इम्पीरिकली मेनिफेस्टेड वर्ल्ड उसको कहते हैं बैखरी समझ में आ रही है बात तो जो पूरा प्रहमार्ड है यानि पस्यंति उसको मंदिर रिप्रेजेंट करता है उसको मंदिर रिप्रेजेंट करता है समझ में यह बात तो हम मंदिर में क्या दर्शन करने जाते हैं मंदिर में हम अपने आपको देखने जाते हैं अपने आपको समझने जाते हैं अपने आपको जानने जाते हैं मंदिर आईना है मिरव है किसका ब्रहमांड का और हम लोग क्या है हम लोग क्या है हम लोग समझ में बात आ रही है या नहीं आ रही है तो हम मंदिर में क्यों जाते हैं अपने को देखने के लिए अपने को समझने के लिए यानि जो मिरर हमारे घरों में बात्रूम में लगा होता है बहुत सटा मिरर होता है बहुत इंफेरियर मिरर है है कि नहीं तुम कुछ बोली नहीं रही हो मैं तुमको समझाने के लिए लेक्ट्र दे रहा हूं तुम जाओ मिरर में तो तुम्हारा राइट लिफ्ट दिखेगा उल्टा दिखता है उसमें मंतिर में सही दिखेगा लेकिन कैसे दिखेगा आँख बंद करके इस आँख से नहीं देख सकते अपने को इस आँख से तो गदत ही दिखेगा या दूरा दिखेगा तीसरी आँख से लिए उसके लिए यहां पर उती है इसको कहते हैं कौन सा चक्र है थर्ड आई चक्र आग्या चक्र है तो जब तक यह आख नहीं पुलेगी तो छथा चक्र नहीं पुलेगा तो दिखेगा नहीं क्या अपना स्वरूप अपनी फोटो अपनी ट्रू कॉपी नहीं दिखेगी और तुम्हारी इनर्दी है उसका पासवर्ड नहीं है मंदिर में हम सबों की जो इनर्दी है जो एकुमुलेटेड इनर्दी है ओवार एस साइकिल ऑफ बर्थ सेंडेल्स उसका पासवर्ड भी मंदिर में है तो आज इसको शुरुआत है तो मैं बहुत लंबा नहीं करूंगा तो वो पासवर्ड की सुरूप में है तो वो नंबर के रूप में है और अक्षर के रूप में है लेकिन तुम्हें पता है कि जो विस्टर्ड पधती है नंबर काउंट करने की और इस साइट उसमें फंडमेंटल डिफरेंस है नहीं जैसे विस्टर्ड पधती क्या है हम काउंट करते हैं वान तू थ्री फोर फाइव शिक्स सेवें एट नाइन टेंग गरबढ़ी क्या हो इसमें नौ तवह एक एक डीजित के और दसवान दो डीजित का है तो यह गलत है हमारे रहा जो वैदिक मैथेमिटिक साउक कैसे काउंट करता है उसको सब सिंगिड डीजित का कैसे जीरो हमारे आप काउंटिंग जीरो से होती है जीरो, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवेन, एट, नाइन, समझ भी आ गई बात, तो हमारे यहां जो सबसे बड़ा नंबर है, वो क्या है, नाइन है, नाइन से उपर बड़ा नंबर नहीं होता, अब नाइन सबसे बड़ा है, यह समाज को कैसे सिखाएंगे, हमारा समाज तो लिटरेट समाज था नहीं, हमारा समाज तो औरह समाज था, मौखिक समाज था, विश्व की बहुत सारी सब्ड़ताये, मौखिक सब्ड़ताये रही है, इसमें जितने भी पेगन सब्ड़ताये है, पेगन यानि नौन क्रिस्यन, नौन मुसलिक, नौन जीमिस वो सभी जीरों से नाईं तक गिनती हैं और समाज कोई बताने के लिए कि नौ सबसे बड़ी संख्या होती है नवरात्र नामक कुजा किसी न किसी रूप में हर जगा किया जाता है अब जो जीरों है वो क्या होता है? वो महालिया कहलाता है कोई भी जो नौरात्र जो होगा वो कहलाएगा नौरात्र लेकिन वो होता दस दिन का है वो जीरों है उसको महालिया कहते है अब रात में घटा स्थापना की जाती है घट मतलब लेव लेबोरेटरी है वो और सामाने टैया घटास श्वापनां में हम लोग जोग डालते हैं लेकिन आने चीट भी डाला जा सकता है समझतिया रही है बात तो हमारे यहां धर्म और विग्याद अलग-अलग चीट नहीं है पस्षिम में विग्याद और धर्म में नडाई रहा है हमारे यहां कोई लड़ाई है ही नहीं हमारे यहां साइंस खतम होता है वहां से धर्म शुरू होता है यानि धर्म के ज्ञान के लिए साइंस का जानना ज़रूरी है इसलिए धर्म जानने की चीज है इमानने की चीज है ही नहीं कुछ लोग सवाब कुछते हैं कि हमको कैसे पता कि हमारा गट फिलिंग या इंट्यूशन सही है कि नहीं यह सवाब सबसे पहले फ्रांस के एक दार्शनिक रेने डेकार्ट ने सोलमी सतापदी में किया था कि कैसे पता कि जो हम सोच रहे हैं वह है तो उसने कहा भाई हार चीज़ को doubt किया अगा सकता है लेकिन इसको ऑदो नहीं किया दासकता है कि सोचने से पहले सोचने वाला चाहिए हैं मैं जोचने के लिए आदमी या आवरत का होना जरूरी है ना कौन सोचेगा तो उसने कहा कि एक माइंड होता है और एक बाडी होता है जो बाडी में है वही सोच सकता है और जो बाडी में नहीं है उसको क्या कहते हैं प्रेट कहते हैं जिन कहते हैं समझ भ्यार ही बात और वो कैसे पहना होते हैं जब कोई जीव चाहे वो जिस भी जीव कितने प्रकार के होते हैं चाहे लाख प्रकार के लाइफ फॉर्म होते हैं और जो चाहरासी लाख प्रकार के लाइफ फॉर्म है उसमें मनुष्य का लाइफ फॉर्म एक है जो मोडर्न वेस्ट के लोग कहते हैं कि man is the measure of everything else, इसको कहते हैं humanism, humanism क्या है, मानवता क्या है, मानवाद क्या है, man is the measure of everything else, एक अप कैसे पैदा हुआ, the west declared that God is dead, therefore man is the measure of everything else, including the concept of God, तुमको बात समझ में आ रहे हैं, पहले दिन समझा नहीं डाता है, पहले दिन सुना जाता है, तो यह सवाद मैंने जान मुझके गलब पूछा था कि बात समझ में आ रहे हैं, तो क्या है कि हमारा अधुकार सुनने का है, समझना हमारा काम नहीं है, इसलिए किसी चीज को समझने की कोशिच नहीं करो, यादि जानना है को, प्रियोग को कुरा होने दो, कितने दिन तक, नौलिग तक, अभी जो नौ का नामला है बड़ा इंट्रेस्टिंग है, जैसे नौ दिन का नौ रात्र होता है, बच्छे नौ महीना में पैदा होते हैं, रित्वय भी नौ होते हैं, रंग भी मूलत रह नौ होते हैं, साथ रंग नहीं होते हैं जैसा दूटन गाता है, नौ रंग होते हैं, जैसे, समझना रहे बात, इस पर विस आदमी ने काम किया है, उसका नाम है, जर्मन एक साइंटिस्ट था मुल्रूट से बॉटनिस्ट उसका नाम था, गो थे या गेटे या गड़ थे और भारतिय आदमी ने भी काम किया है, उसका नाम था वह एक जाट सिख्त थे, अभी भी है नेकिन मतलब बहुत गुड़े कौमा में उनका नाम था जीत पाल सींग उबेराय तो उन्होंने एक किताब लिखी दियादार माइंड ऑफ यूरोप गेते एक साइंटिस्ट और गोथे एक साइंटिस्ट उसमें उन्होंने इन कुछ सवालों के जवाब दिये लेकिन सारे सवालों के जवाब नहीं है इसमें कारण वे बाई ट्रेडिंगेट इंगीनियर है मेकैनिकल इंगीनियर है ठीक है अब इंगीनियर ही किसी से निकली है मेकैनिक्स से मेकैनिक्स किसी से निकला है फीजिक्स से फीजिक्स किसी से निकला है मैंथेमेटिक्स से मैंथेमेटिक्स किसी से निकला है अब इस पर डिबेट है यान है डिबेट कि किसी के बाद में डिबेट है इंडियान वर्चेस यूरोपियन पेगान वर्चेस सेमेटिक चीक है जो मूल डिबेट है वो क्या है मूल डिबेट यह है कि मंदिर हमारे यहां शुरू में नहीं होता था वेदों में मंदिर की अवधार्णा नहीं है भारत में पहला मंदिर बोधों ने बनवाया भारत के लंबे इतिहास में मंदिर नहीं होते थे क्या होते थे यक्य साला होते थे उसमें यक्य होता था भारत में अभी कुछ लोग हैं जो अपने को आरे समादी करते हैं वो मूर्ति कुझा नहीं करते हैं वो यक्य करते हैं ठीक है गल्थी क्या है कि यक्य के नापपर वो हमन करते हैं क्योंकि यह का जो भी ज्ञान था वो उनको नहीं बता लेकिन दे आप इंफिरियर दोन उपर्शित इंद टेम्फुल क्यों क्यों कि जादा कर हिंदु को भी नहीं बता तो आरे समाली नहीं है वो अपने को हिंदु करते हैं दोनों को मिला जोगी तो सनातनी हो जाएगा सनातन धर्म के कितने रूप है तो सैब साक्त सैब यह जो सिम्ति पूजा करते हैं साक्त यानि जो सक्ति की मदर दॉड़ेस की पूजा करते हैं वो साक्त कहलाते हैं तीसरे वैस्णों और चौथे जो हैं वो अस्मार्ट कहलाते है अस्मात वो हैं जो वेदों को नहीं अस्पृति को जाना बहत्व देते हैं। वेद क्या है सुरूति वेद क्या है सुरूति उसके बाद क्या आया अस्पृति एश्पृति मतलब तूरी मेंबर पहली चीज है सुनना दूसरी चीज है उसको याद रखना तीशरी चीज है उसको समझना और चौती है उसके अधार पर प्रियोग करना तो जब क्लासरूम टीचिंग लेनी पड़ेगी। आप तब चाहेंगे यक्य साला में जब यक्य करने की आपके पास ठियोरी, मिथट और टेखनिक होगा। तो अंद में यह कहेंगे कि जो मोडर्न यूरोप में जो चीच लिबॉरेटरी कहलाती है। वो हमारे यहां मंदीर कहलाता है। Mandir in Sanatana dharam is not a place of worship. Mandir in Sanatana dharam is a scientific laboratory of cosmic dimension. Sun. Got it? This is the zero. This is the beginning of our course named Sanatana dharam ka svaroob. या Sanatana dharam ka bevahari svaroob. इस पर एक किताब तयार करने में अखी लगा हुआ है। मेरे already बहुत सारे lecture web site पर है। अब उसको यह compile करने की process कर रहा है। लिए कि मों हिंदी भासा में हुआ। ठीक है। इसको मैंने करीब 5 साल में train किया। क्यों। चुकि इसके जब मुझे मिला था तो इसके सारे चक्र बंद थे। तु यह लिए चाहो तो इस चीत को जल्दी सीख सकती हो। तुम्हारे जब पैदा हुई थी तो तुम्हारे साथों चक्र खुले हुए थे। और अभी भी तुम्हारे चार चक्र मतलब खुले हुए हैं। तीन पुरी तरीके से चौथा नाइंटी परसंद आप कोओ कि उसमें क्या होता है। फुलना बंद होने का क्या मतलब है कि ताला दुहा पर लगा हुए। उसमें लंबे समय के बाद जंग लग जाता है। जंग समझती हो तो वो जंदी खुलेगा ने तो उसमें थोड़ी सी आप उसको साथ सफाई करेंगे यह योग साधना करेंगे थोड़ी तो वो खुल जाता है। जब जब छठा चक्र छे चक्र फुल जाएंगे तो आपको तब दर्संग होगा मंदीर। जब तक छे चक्र नहीं पुला है तब तक आप क्या कर रहे हैं। आप भ्यास कर रहे हैं। पात्रता बढ़ा रहे हैं। आप समझ रहे हो। मंदीर में आप जाएंगे तो क्या मिलेगा मंदीर में। दर्संग नहीं होगे। सांती मिलेगी थोड़ा। अच्छा लगेगा थोड़ा। अच्छा रहे हैं। समझ में आ रहे हैं। तो हर मंदीर के साथ गुरुकुल जुड़ा हुआ होता है। बिना गुरुकुल के मंदीर का कोई अर्थ नहीं है। क्योंकि दर्संग नहीं होंगे ना। दर्संग क्या है। अनमेडियेटेड एक्स्पिरियंस ओफ दि कॉस्मोस इन दलेग। कॉल्ड मंदीर। समझ में आ गई बात। एक बारे दिया को यह समझ में आ गया। तो पॉलिटिक्स करना असान है। आप समझे रहे हो। तो यह सारा मामला तो चक्रों का ही है। अदर्संग का है। जिसके जितने चक्र फुले होंगे वो उतना ही भर इनर्धी प्राप्त कर पाएगा। कॉल्सा अपने बैंक का। हर व्यक्ति का एक अकाउंट है भगवान क्या है। भगवान या भगवती क्या हर व्यक्ति का एकाउंट है। आप 84 लाख योनियों से उसमें जवा कर रहे हैं। लेकिन पासवार्ड तब मिलेगा ना जब आपको यह दिखेगा। मंदिर में लिखा हुआ है। मंदिर में जो आप जो प्राथना करते हैं या जो मंत्र पढ़ते हैं उसमें अक्षरों का इस्तेमाल होता है। और साउंडी नर्थी का इस्तेमाल होता है। ठीक है अब आप लोगों को एक मज़ेदार बात बता करके आज की आज का पाट आज का प्लास हिपम करेंगे। कितने दिन का एक साल होता है। यह पेस्टर मामला है। अब एक मामला यह है कि तीन सो साथ डिगरी का कॉस्मोस है अब तीन सो साथ दिन का इक साल होता है। इसलिए हमारे जो सब जो होते हैं न महीने वो तीसी दिन के होते हैं। उनके आप को 31 का होगा, आप को 38 का होगा, कज गुग 29 का हो जाएगा। आप समझ रहे हैं न। उनका जो मामला है वो क्या है। अप्रॉक्सिमेट है हमारा मामला एक्जैक्ट है। अप्रॉक्सिमेट और एक्जैक्ट का अंतर तो हमारे यहां जैसे उदारन के लिए जो कम्प्यूटर में जो हरुस्कोप बनाते हैं न। वो एक्जैक्ट नहीं हो सकता तुकि तीनसोपैसट से दिनका साल जोडता है। हर प्रॉग्राम में तीनसोपैसट इनकीने तिनसोशाथ दिन उसको जोड़ोगे कम्प्यूटर कर बढ़ा जाएगा। क्रेस कर जाएगा। कोई उपायली नहीं है क्प्विटर में तीनसोशाथ दिन का साल बनाने का। क्यों क्यों पूरी वेस्टर ठीकिये के खिलाब है। तीनसोशाथ दिजरी का कोस्मोस होता है। यह समझ रही हो और तीनसोशाथ दिन का। यानि हमारे आरिफ्यमेतिक जोमेंट्री दोनों एक ही चीट के दो रूप है। सत्यम सीवम सुन्दरम। सुन्दर वही है जो सत्य है, सत्य वही है जो कल्यानकारी है, लिब्रेटिंग है। तीनों अलग-अलग नहीं है। इसलिए पॉलिटिक्स, विजनेस और धारम अलग-अलग नहीं है। एक ही चीट है। लेकिन आपकी अभिर्ची के अनुसार अभिर्ची यानि इंक्लिनेशन, निचुरल इंक्लिनेशन के अनुसार आप अपना काम करिए हर काम बराबर है। चीट है। पॉलिटिक्स भी उतना ही अच्छी चीट है। जितना पर्मानेंट सैलरी नोकरी या जितना बढ़िया जो है वो शिच्छक का काम है। अब शिच्छा देने के दो तरीके हैं। एक शुक्राचार्ण का तरीका है। कि शिच्छा किसके द्वारा दी जाए। आठ के द्वारा दिया जाए। और जो शुक्राचार ये वीनस। आज जो जुपिटर है प्रिहस्मति वो गाते हैं कि शिच्छा किसके द्वारा दिया जाए। बंदीर और कांट के द्वारा दिया जाए, शुक्राचार किभासा में, सिख्षा किस के द्वारा दिया जाए, कहाली के द्वारा दिया जाए, पिंटिंग के द्वारा दिया जाए, सिनेमा के द्वारा दिया जाए, ये मूल भेड है, ब्रिहस्पति, जुपिटर और वीनस है यह दो बास्तर्स हैं टीचिंग के